नमस्कार दोस्तों, मैं मुकेश वर्मा, आप देख रहे हैं Medicine King. फ्रेंड्स, आज हम Megapen इंजेक्शन के बारे में बात करने वाले हैं। Megapen injection 1000 mg, तो इसके बारे में आज बात करेंगे, इसके क्या यूजेस, क्या साइड इफ़ेक्ट हैं, आप इसका इस्तेमाल कौन-कौन सी कंडीशन में कर सकते हैं और इसके कितने फ़ायदे हैं वो आज हम जानेंगे। दोस्तों सबसे पहले बता दूं मैं कि इसके 10 ऐसे फ़ायदे हैं जिसको सुनकर आप चौंक जाएंगे और बहुत ही अच्छे उन कंडीशंस में इसके रिजल्ट देखे गए हैं जिन कंडीशंस में मैं आपको बताने वाला हूं। दोस्तों वीडियो को लास्ट तक जरूर देखें। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को लाइक, सब्सक्राइब, साथ में बेल आइकन को दबा लें, क्योंकि जो वीडियो हम अपलोड करें सबसे पहले नोटिफिकेशन आपके पास पहुँचे। चलिए दोस्तों वीडियो को आगे शुरू करते हैं। तो यहाँ पर आप देखेंगे Megapen की ब्रांडिंग है और इस प्रोडक्ट को बनाती है फ्रेंड्स अरिस्टो, जैसा कि आप यहाँ पर देख सकते हैं अरिस्टो फार्मास्यूटिकल बनाती है यहाँ पर। और इसके एमआरपी के बारे में हम बात करेंगे तो भाई इसका एमआरपी है, एमआरपी थर्टी थ्री रुपीज़ पचपन पैसे इसका एमआरपी है और ये आपको ईजिली किसी भी केमिस्ट पे मिल जाएगा। चलिए अब बात करते हैं इसके कंटेंट। तो कंटेंट इसमें है एम्पीसिलिन और क्लोक्सासिलिन और फॉर इंजेक्शन, यहाँ पर आप देख सकते हैं, और मिलीग्राम यहाँ पर आप पढ़ सकते हैं। चलिए अब बात करते हैं बिना टाइम वेस्ट किए इसके फ़ायदे और गुणों के बारे में। ऐसे 10 फ़ायदे जिसको सुन के आप चौंक जाने वाले हैं और बहुत ही अच्छा काम करती है उन कंडीशंस में। तो फ्रेंड, जिन पेशेंट्स को बैक्टीरियल संक्रमण हो जाता है, जैसे कि साइनस की समस्या है, कान का संक्रमण, कान का बार बार बहना, कान में दर्द, या फिर tonsils, pneumonia, urine infection, bronchitis की प्रॉब्लम, स्किन की इन्फेक्शन, तो उस कंडीशन में भाई के रामबाण इलाज है। और दोस्तों इसके फ़ायदे जैसे कि गले में दर्द होना, गले में टॉन्सिल्स या फिर कोल्ड फीवर, तो उस कंडीशन में भी आप Megapen इंजेक्शन का इस्तेमाल कर सकते हैं। और दोस्तों किसी भी तरह का आपको कफ होता है, ब्लड में इन्फेक्शन आ जाती है, या फिर यूरिन करते टाइम बहुत ज़्यादा इन्फेक्शन या जलन होती है, तो भी आप Megapen इंजेक्शन का इस्तेमाल कर सकते हैं। तो ऑल ओवर दोस्तों बहुत सी कंडीशन में इसका इस्तेमाल किया जाता है, क्योंकि एक बहुत ही अच्छा एंटीबायोटिक है और बहुत ही अफेक्ट करता है ये आपकी बॉडी के ऊपर। अगर जिन, जिन पेशेंट्स को ये प्रॉब्लम होती है तो बहुत ही अच्छा रिजल्ट देखा गया उन कंडीशंस में। चलिए अब बात कर लेते हैं इसके नुकसान के बारे में। भाई इसके नुकसान क्या क्या हैं, तो इस इंजेक्शन को लगवाने से कई बार आपको चक्कर आ सकते हैं, लगवाने वाली जगह पे आपको सूजन हो सकती है, उल्टी हो सकती है, ऐंठन हो सकती है, लाल चकत्ते, तो इस प्रकार के इस इंजेक्शन के आपको साइड इफेक्ट दिख सकते हैं। अब बात कर लेते हैं इसके डोजेस के बारे में। तो डोजेस सुबह शाम भी इसको कई बार दिया जाता है। वैसे दोस्तों एक लेना चाहिए अगर आपको बहुत ज़्यादा ये प्रॉब्लम्स हैं तो मैक्सिमम इसका आप 5 दिन इस्तेमाल कर लें, रोज़ का एक इंजेक्शन, जिससे आपकी इन्फेक्शन बिल्कुल जड़ से ठीक हो जाएगी। तो दोस्तों ये थे इसके फ़ायदे और नुकसान। और मैं बताना चाहूँगा बिना इंजेक्शन के भाई को, सॉरी बिना डॉक्टर के कोई भी इंजेक्शन, दवा या सिरप का इस्तेमाल बिल्कुल ना करिएगा, क्योंकि ये आपके लिए बहुत ज़्यादा हानिकारक हो सकता है। तो दोस्तों आपको ये वीडियो कैसा लगा? अगर आपको वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक शेयर जरूर करिएगा। धन्यवाद।